नमस्कार, मेरा नाम Gaurav Dubey है और मैं Digital Marketing Consultant और ट्रेनर हूँ सिंस 2013। और आज के इस वीडियो में बात करने वाला हूँ domestic leads versus abroad leads. अगर आप India से हैं और एडवर्टाइजमेंट रन करते हैं आप डोमेस्टिक क्लाइंट के लिए और इंटरनेशनल क्लाइंट के लिए, तो आपने ये फील किया होगा कि जो लीड्स अब्रॉड के हैं, यूएसए, यूके, कनाडा, यूएई, मतलब जो दूसरे कंट्री के लीड्स हैं और जो India के लीड्स हैं, दोनों में अंतर ये होता है कि जो दूसरे कंट्री के लीड्स होते हैं वो अच्छे तरीके से कन्वर्ट हो जाते हैं। India की जो लीड्स होती हैं उसके Conversion में काफ़ी डिफिकल्टीज आती हैं। ऐसा क्यों होता है? देखिए, पहली चीज़ तो यह है कि India में हम लोगों ने ये बहुत फेस किया है कि जो भी आपके पास इंक्वायरीज आती हैं और ऑलमोस्ट हंड्रेड लीड्स आपने जनरेट किया तो फिफ्टी लीड्स ऐसे होते हैं जिसमें से लोगों ने कुछ इनवैलिड नंबर भेजा हुआ है। ठीक है, आप चाहे जितना फिल्ट्रेशन लगा लीजिए, आप व्हाट्सएप नंबर ले लीजिए, उनसे नंबर रिराइट करवा लीजिए दोबारा फॉर्म में जा करके, ठीक है, इनवैलिड नंबर्स मिल जाते हैं। बहुत सारे नंबर ऐसे हैं जो नॉट रीचेबल हैं, बहुत सारे नंबर हैं जो आउट ऑफ सर्विस हैं। तो ऐसी कंडीशंस बहुत आती हैं जब आप India में एडवर्टाइजमेंट को रन करते हैं। इवन की जो कॉम्पिटिटर्स एडवर्टाइजर हैं वो भी कुछ स्पैम लीड्स आपको शेयर कर सकते हैं। ठीक है, बहुत सारे कॉम्पिटिटर्स हैं जो खुद इतने खाली बैठे हैं कि वो भी आपको फर्जी लीड्स भेज सकते हैं। तो इस तरह की जो चैलेंजेज है वो India में कहीं ज़्यादा है। India में अगर किसी को सर्विसेज की नीड नहीं भी है तो वो सिर्फ जानने के लिए आपको इंक्वायर कर सकता है कि चलो देख लेते हैं एक बार कि क्या सर्विस कॉस्ट है, क्या प्रोसेस है इनका। ये सारी चीज़ें अब्रॉड में नहीं है। आप ये कह सकते हैं कि वहाँ पे लोगों को अगर नीड है उस सर्विसेज की तभी वो उसके लिए इंक्वायर करते हैं, अदरवाइज उसके लिए इंक्वायर नहीं करते। ठीक है, वो उसमें इवन की इंटरेस्ट भी नहीं दिखाते, इंगेज भी नहीं हो सकते उस पोस्ट के साथ। हमने देखा है कि जब हमारे एडवर्टाइजमेंट India के लिए चल रहे हैं सेम industry के लिए, उसमें Conversion rate काफ़ी कम है, और जब मैं लीड जनरेट करता हूँ अब्रॉड के लिए तो वहाँ से Conversion rate हमारा जो है वो काफ़ी अच्छा होता है। वहाँ के लोग हाईली इंटरेस्टेड होते हैं, उन्हें कॉल किया जाता है तो वो कंसल्टेशन वगैरह भी बुक करते हैं अपना, ठीक है, वो पे भी करते हैं क्लाइंट को, सर्विस को अवेल भी करते हैं, ये सारा चीज़ होता है। ठीक है, तो इसमें काफ़ी सारा आप कह सकते हैं माइंडसेट का थोड़ा सा है, जो कि आप कह सकते हैं कि यहाँ पे लोग इंक्वायर कर देते हैं, उसके बाद बहुत ज़्यादा उस पर सीरियसली नहीं होते अपनी चीज़ों को लेकर के कि हमने इंक्वायर किया तो हमें ये सर्विस लेना चाहिए। मतलब मज़े मज़े में लोग इंक्वायर कर लेते हैं लेकिन उन्हें सर्विसेज की नीड नहीं होती है। तो बेसिकली ये फ़र्क है, और ऐसा कुछ नहीं है कि यहाँ का टारगेटिंग अलग है वहाँ का टारगेटिंग अलग है, ऐसा कुछ नहीं होता। सेम टारगेटिंग से आप कैंपेन चलाएंगे, इवन कि सेम क्रिएटिव भी आप रखेंगे, तो यहाँ के जो लीड्स आए हुए हैं वहाँ से जो आपका Quality है थोड़ा सा इशू पड़ता है India वाले से, जबकि अब्रॉड वाले की Quality आपकी ठीक होती है। वहाँ के क्लाइंट का इशू नहीं होगा कि हाँ Quality ऑफ लीड्स काफ़ी ख़राब है, लोग रिस्पॉन्ड नहीं कर रहे हैं, लोगों ने मना कर दिया है, ऐसा बहुत ही रेयर होता है वहाँ के केस में। ठीक है, तो इससे बचने के लिए सिर्फ वही है कि आप अपने कैंपेन को के आउटरीच को थोड़ा सा इम्प्रूव करें, अपना जो टारगेटिंग है उसको इम्प्रूव करें। ठीक है, फिल्ट्रेशन ज़्यादा से ज़्यादा यूज करें। जैसे कि प्रीवियस वीडियो मैंने बताया कि आपको अगर अच्छे Conversion करने हैं तो आपको फिल्ट्रेशन कम यूज करना चाहिए, ईजी टू फिल आपको फॉर्म बनाना चाहिए, ठीक है। लेकिन अगर इनवैलिड नंबर वगैरह मिल रहा है आप उसको किसी भी तरह से रिस्ट्रिक्ट नहीं कर सकते, क्योंकि जो एक एडवर्टाइजर का कंट्रोल होता है वो अपने डैशबोर्ड के ऊपर होता है। एंड यूजर तक जो ऐड आपका पहुंच रहा है उसके माइंडसेट में क्या चीज़ें चल रही हैं आप उसको कंट्रोल नहीं कर सकते। तो बस इसके इम्प्रूवमेंट के ही चांसेस हैं कि आप अपने कैंपेन को जितना अच्छा है ऑप्टिमाइज कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन एट द एंड रिजल्ट यही है कि जो अब्रॉड के जो कैंपेन्स होते हैं वहाँ पे जो Quality है वो अच्छी होती है, और India के जो कैंपेन्स रन होते हैं यहाँ पे Quality थोड़ी सी पुअर होती है, आपको एक्सेप्ट करना पड़ेगा, ठीक है। मेरा ये मानना है, हो सकता है कि आपके नॉलेज में या फिर आपके एक्सपीरियंस के अनुसार ये उल्टा भी हो, ये हमारा एक्सपीरियंस है जो मैंने आपके साथ एक्सप्लेन किया। अगर आपके साथ भी ऐसा कुछ होता है तो आप भी कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, ठीक है। Thank you so much for watching this video. मिलते हैं नए वीडियो में कुछ नए कंटेंट को लेकर के। Thank you so much again.